आजय को कि नमशकर दोस्तों नमशकर दमशकर गुड मॉर्निंग गुड मॉंनिंग सुप्रभात वैलकम नमशकर बच्चों गुड मॉनिंग वैलकम सब लोग कैसे हैं आप इन एक बार सब बच्चे वेटा गजा कफर्म कर देना आप तक मेरी आवास ठीक से आ रही है सब लोग सुन पा रहे हैं ठीक परकार से special class बेटा आज की और आज की class में आपके लिए एक और paper बहुती बहतरीन सा लेकर आए है paper बच्चों हम आज भी reasoning का करने वाले है actually क्या है ना कि अभी special week चल रहा है अभी जो आपका special week चल रहा है बेटा इस week में लगातर आपके लिए daily reasoning के paper करवाने की उपर से guidelines आई है कि इस week में 25 से 31 तक reasoning के paper करवाने है और उसके बाद next month में अपन maths और reasoning दोनों कर लेंगे बेटा alternate पे ना अगले महिने में maths और reasoning दोनों कर लेंगे 25 से 31 के इस festival में केवल और केवल reasoning पढ़ाने का उपर से एक guideline आई है ताकि सब लोग इस पर class special ले रहे है YouTube पर Unacademy की कोई भी class नहीं हो रही है किसी भी channel पर किसी भी जगाए कोई class नहीं हो रही है केवल और केवल और केवल special class चल रही है तो reasoning का एक और बड़ा ही बहतरिन पेपर 30 questions का हम सेट सॉल करते हैं आपके mains के exam के लिए एक बहुत ही अच्छा शांदार जबरदस्त 30 questions का पेपर आज मैं लेकर आया हूँ यह बच्चों एक model पेपर है जो original पेपर की तरह है सेम सॉल होगा हाँ बेटा यह mock test है बिल्कुल नहीं शिवम भाईया I'm not living again me पहले सवाल में आपके GK की बात आगई बेटा आप काईदे में बात को समझें तो इस question में reasoning का concept कम और GK की बात ज़्यादा काम आ रही है जिस प्रकार Durant Cup football से सम्मंदित है तो उसी प्रकार polo game से सम्मंदित कब कौन सा है that is called बेटा इजला कब अब यह एक GK वाली बात है ध्यान रखना GK का game का सम्मंदित है कौन सा game कौन से कब से सम्मंदित है तो कब उत्तराना चाहिए D इसरा कब इस दा राइट आंसर अगली बात sitting arrangement का सवाल करना बेटा sitting arrangement इसमें आपको मैं एक मिनट का time दे रहा हूँ एक मिनट में कोशिश करना कि पूरी class अपना उत्तर ठीक से कर पाए एक मिनट का time कोई कम नहीं है तुक्के मारने वाला काम नहीं करना है आपको आपको पूरा सवाल सौल करना है आपको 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 मिनट करना है कि मैं एकदम बढ़ी है बिल्कुल बढ़ी है कि पॉल तुभारी स्क्रीन पर चमर रहे हैं अम्रेश एक बार रिफ्रेश्च करो परतेuben वेकती अपने मित्त के एकदम सामने बैठा है पहली बात आपको सवाल में दी गई कादिरा नया तो माला ना परमीद के बगल में बैठी है और नाहीं उसके सामने बैठी है इसे मैं कहीं अरेज नहीं कर पाऊंगा परमीद लता के सामने बैठा है देखो आप परमीद को कहीं भी मान लीजिए परमीद लता के एकदम सामने हैं तो सामने इसके लता आगई कहीं भी कर सकते हैं निलू परमीत के ठीक दाएं बैठी है तो परमीत के ठीक दाएं आपने कर दीजिए निलू माला निलू के सामने है माला इसके सामने आ गई खत्व ओली और मीत के बाई और बैठा है इसके बाई और ओली और ओली के सामने कौन बच गया कादिरा सुनो कि इससे इसी सवाल कोई मेंस के पेपर में नहीं आएगा कि बहुत बड़ी आसमर्थ भाई पूरे थर्टी क्वेशन्स करेंगे अपन कहीं भी आपको सवाल में लिखकर नहीं बताया जाएगा कि ये फिक्स कोडिंग है जस्ट अपने सवाल की भाषा को समझें और तुरंत ये बात जज़ करें कि ये एक फिक्स कोडिंग का सवाल बनना चाहिए लिखकर नहीं बनना चाहिए इतनी बातों को अगर आप मैच ना करो तो भी आप समझ लोगे कि सरी ये तो एक दम फिक्स कोडिंग चल रही है पर्टिकुलर एक अक्षर के लिए एक लेटर यूज कर रहा है तो डी आई दो नौ सी टी आठ एक एक का मतलब चार टी का मतलब एक आई का मतलब सब नौ तीन च्छे तो नौ तीन च्छे से खतम होने वाला एक ही अप्षन था पूरे सवाल को आपको पढ़ने की नीड नहीं थी इतने कॉमन सेंस में आप ट्राई कर सकते हो फिक्स कोडिंग की जानकरी आपको आने चाहिए चार नंबर सवाल एक और बहुत आसान सवाल है ये कि गलती होने की संभावना ही नहीं है सवाल को डंक से पढ़ना और फेक्टर में डिवाइड करके अपनी बात को चेक करने का प्रियास करना कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि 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 45 परसेंट लोगबाग इसे सॉल कर पाए कि क्या बचो आपने इसे काउंट नहीं किया अगर काउंट करने पर मिलते हैं तो फैक्टर में डिवाइड कर सकते हैं जानकारी क्या बननी चाहिए तो आप्शन में अगर मैं बात समझता हूं पहला बनेगा बचों और आप्शन में डे डे और आप्शन में यह कर दे दो बार E, दो बार A और दो बार C, तो जानकारी बनाओ C, E, A, C, C, D, ये आपके सवाल का उत्तर था, टुकडों में काउंट करना ही एक मातर कंसेप्ट है, टुकडों में सवाल आपको ब्रेक करना आना चाहिए, पांच नंबर सवाल है आपके सामने, बहुत ही बढ़िया, से ध्यान रखेगा, इंप्रूइमेंट कीजिएगा, गलती होनी नहीं चाहिए. और यह से बताया मत करो, चब्विस, पांच, इकत्तिस, इकत्तिस, साथ, अर्टिस, अर्टिस, और ग्यारा, उननचास, पांच, साथ, ग्यारा को देखते ही, आपके मन में, प्राइम नंबर का विचार आ जाना चाहिए, बिटा, अगर अब की बार एड़ करेंगे, तीरा एड़ करेंगे, बासट आएगा, बासट के बाद में 17 एड़ करेंगे, 17 के बाद में 19, और 19 के बाद में 23, जैको सिरीज आपकी एकदम काईदे में ठीक से बन रही है, बिना कोई डाउट के आप ज्याद कर सकते हैं, पांच के पा जान, विशु, आयूश और मुन्ना, कई बच्चे चार सवाल कर पा रहे हैं, एक सवाल में गलती कर दी है, कोई बात नहीं, एक बढ़िया सवाल है, जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए बेटा, प्लीज, कल जो आपका पेपर होगा तुमारो उसका लिंक का आपको प्रोवाइड करवा दिया गया है, कल का पेपर आप लोग जरूर जोइन करना बेटा, बेटा हमको रिलेशन चाहिए के एम से किस प्रकार सम्मन दिता है, के एम से किस प्रकार सम्मन दिता है, के एम से, तो ये दो ही जानकारिया पढ़ लीजिए, के आई के चाचा का इकलोता बेटा है, देखो आई, आई के चाचा मतलब इसके पापा के भाई, का इकलोता बेटा कौन है, के, के आई के चाचा का इकलोता बेटा है, पैटर्नल अंकल का बेटा है, यही बनना चाहिए, आपने पढ़ा सर आई और M बहने आई और M बहने और N M का बहाई है और N M का बहाई है यह दो बिटा, खतम हूँ, इतने वह था, मैंने आपसे पूछा था, कि K M से किस परकार सheen स्मन दीता है, तो K M का कजन बनना चाहिए, क्या? के एम का कजन बनना चाहिए जी हाँ के इस दा कजन ओफ एम बस इतने से बात तक चकना था बाकी इस डाइगराम में जे कहां है एल कहां है के कहां है मुझे इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता मुझे इस बात से कोई मतलब भी नहीं है बेटा कोडिंग डिकोडिंग के सवाल तो बटा आप लोग जानते ही होंगे कॉमन कोडिंग तो आप सबने पड़ी रखी हैं यह सब क्लास में बताई गई चीजें वही आपके पेपर में काम आ रही है अब बिना पैन उठाए ऑप्शन को एलिमिनेट करके भी उत्तर गयात कर सकते हैं अब चाहें तो इसको लिखकर भी सॉल कर सकते बाकी आपको जो आसान तरीका बता रहा हूं वो यह हैं कि आप बिना पैन उठाए इस सवाल को खल करने का प्रियास कीजिए है दिखो आपको पता है एस गूल बैल में डायमेंड नहीं आया इसमें डायमेंड नहीं नहीं आया तो यही पनेंगा अगर इस सवाल को लिखकर किया तो भी आंसर तो बनेगा पर यह सब काम हमें करने नहीं होते हैं यह सब काम हमारे लिए बेनिफिशल नहीं है इन सब को करने का मतलब नहीं है कि एक डायमेंड रिंग को इस डायमेंड रिंग को नियुक्त पिरफिय है कि और अगर आप इस सवाल में इतना सीजों को लिखकर solve करते तो आपका time बहुत लगजा था लेकिन यह सब करने का मतलब नहीं होता न आपको पता है first में और second य हुआ को मनें रिंग और यहां इन दोनों में कोमनー रहा है सी दोबार मिल गातने से आसरे मिंद गल ब्रीट ने सी जानकारी आपको हर एक चीज का defining सक्षाइब अधमी и कि टेस्ट आज 11 बजे होगा मेंस वाला टेस्ट कि आज मेंस वाला टेस्ट आपका 11 बजे होगा कि इतना कम रिजल्ट तुक्के मार के आ रहा है तुम्हारा नीद में चल रहे हो क्या यह साथ लोग है एफ एक ठीक पहले पहुंचता है लेकिन डी के बाद नहीं है यहां पर डी नहीं आ सकता सी स्कूल पहुंचने वाला आखरी ब्यक्ति है कि यह के तुरंत बाद पहुंचता है और उसके बाद जी आता जो स्कूलब पहुंचने मोला रास्ट है सैकिर्ण लास्ट है जी अगर जी आ गया इसके बाद में ई के बाद में आ गया एके बाद में एफ आ अ गया जस्ट पहले डी a जहार बीं को यहां और और यहां लिकेगा यह पूरा अरेंज्चमेंट अ जाये तो मैंने पूछा स्कूल पहुंचने में तीसरे स्थान पर कौर पहुंचता है तो थार्ड पे तो एफ पहुंचता है सवाल का उत्तर एफ बनना चाहिए कि तुम्हारी आंखें ठीक से खुलती हैं सिर्फ तुम्हें ये बात साबित करने है कि सुभए सुभए नेन से जागो सवाल का उत्तर ठीक करके बताओ जो लोग ठीक से सवाल देख रहे हैं उनको तो बात समझ में आ गई होगी मेरे इसाब से बस इतनी सी बात आपको काईदे में समझने हैं डिटो आकरती केवल आप्शन नंबर बी में हैं बी के अलावा कहीं ये सेम आकरती नहीं आठ नंबर में फर्स्ट या लास्ट क्लियर ने दिया क्या क्लियर ने दिया भई अरे जब थर्ड की बात बोली है तो स्टार्टिंग से ही होता है भाई रॉबिन अगर थर्ड की बात बोली है तो वो स्टार्टिंग से ही होता है अगर मैं आपको यह बोलता हूँ कभी कि एक बच्चे की कलास में फर्स्ट रैंक आई फर्स्ट रैंक आई तो फर्स्ट रैंक उसकी टॉप से ही होती है इस बात को कहने की नीट थोड़ी है कुछ चीजें अंडरस्टेंड करने की भी होती है बोड़मास के नियम में गलती मत करना कैलकुलेशन भी आसान है तुक्के मार के काम मत किया करो रहे ना लाइक हो तुमको 20 बार का है सवाल खुद से ट्राइ किया करो जब असल तुम्हारा एससे का पेपर होगा तो भी क्या ऐसे तुक्के मार के आ जाओगे क्या विभाजन और जोड को बदल दिया और गुणा और गटाव को बदल दिया तो कौन सी जानकारी ठीक से बननी चाहिए डिवीजन वाली की आपके बहुत काम आती है आप माने नहीं माने दोस्तों आपको सवाल में यह बोला कि पलस और डिवाइड को आपस में इंट्रचेंज कर दो मल्टिप्लाई और माइनस को आपस में इंट्रचेंज का मतलब होता है दोनों की जगह आपस में बदल नहीं है दोनों के प्लेस आपस में बदल नहीं सर्क डिवीजन और एड़ को जोड कर दिया मल्टिप्लाई और गटाव को चेंज कर दिया लोग फॉस्ट वाले में बन जएगा 24 divided by 84 यह दो बटे 7 बनेगा fraction की बात बनेगी fraction में तो काम नहीं करना है यहां बात बन सकती है तो अब second वाले option को करके देखो 24 गुणा 84 भाग 12 पलस 16 गुणा 7 सर जी यह बनेगा 24 माइनस 7 पलस 112 तो यहां 17 बनेगा 17 और 112 129 बन रहा है जी हां सटीक बात बन गई उत्तर सवाल का यह आएगा बोड मास का नियम हमेशा अपलाई करना आना चाहिए केवल 3 बच्चे क्लास में सारे सवालों के उत्तर दे पा रहे हैं श्वेता, शीतल, अंजान, गायतरी, आयूश मुन्ना, दिपक निखिल श्रेया और इतुसको बाकी बच्चों को अभी भी जानकानियों में डाउट चल रहे हैं सवाल तो 10-15 सेकंड का ही है, टाइम तुमको मैंने अराम से दे दिया करने के लिए चिंता की कोई बात ही नहीं है वेटा पहले अक्षर की बात को समझोगे 3-3 माइनस दिख रहे हैं यह 3-3-20 में 3 गटा होगे 17 सर जी यहाँ पर देखोगे 4-4 एड दिख रहे है एक चार पांच चार नो चार तेरा चार सत्रा पलस चार चार की बात चल रहे है क्यूं क्यूं से स्टार्ट होगा कुछ आगे और काम करने की नीड नहीं थी केवल क्यूं और क्यूं को देखकर आपका उत्तर तो आ गया फिर भी आप चाती लिए को पूरा करना तो यह 12-7-5-5 माइनस चल रहा है तो 23 में से 5 गटाओगे 18 और लास्ट में बताओ बेटा लास्ट में इसी दिए चल रहे है क्या यह वावल चल रहा है वावल कि ए ए आई ओ यू का पैटर्टन ध्यान रखना यह भी आपके पेपर में बहुत काम आ जाता है दाइस के सवालों के बारे में आप सबको जानकारी होगी बेटा आज तुम्हारी मैथ की कलास में डाउट सेशन होगा और पांच बज़े वाली कलास में पेपर होगा मैथ का पार्ट वन का पार्ट वन में आपको जितने टॉपिक पढ़ाएं ना रेशो एंड परपोर्शन मिक्स्चर एलिगेशन एज पार्टनर्शिप और एवरेज इनका बच्चो टैस्ट कंड़क्ट होगा बहुत बढ़िया वाला और मतलब उस टैस्ट में वह सवाल होंगे जो मैंने आपको कंसेप्ट तौ उनके मिलता जूलता है ये लेकिन लेंगवेश अलग है ताकि आप एक नई चीज एक सर्फेस कॉमन मिल जाए तो कॉमन से स्टार्ट करके कलॉक वाइट रोटेट कर लिया करो तीन के सामने पांच और पांच के सामने तीन बनना चाहिए कुछ और करने की आवशक बात कि दस सेकेंड से उपर का सवाल नहीं है वेटाओ प्लस पर बैठ चलता है दिसे हर बात पर लिंक चाहिए लिंक दो लिंक दो लिंक मेरी प्रोफाइल पर जाओ मैट्स के बैठ चल रहे हैं उनमें एन्रोल कर लो डेली क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा रोज क्लास ह रही होती है वेटा कोई के वहल आज तो है नहीं है वारा बजे आपका रिजनिंग-का टॉपिक वाइज प्रेक्टिस बैच चल रहा है और जो प्रैक्रिक बैच चल रह रहे सीजील मेंस के लिए इन दोनों को डेफिनेटली पढ़ वेटा जानकारी समझो बेटा शेडूल में है इतना पता है कि मेंस से पहले पहले आपके ये सारे टॉपिक हो जाएंगे सब कुछ पूरा हो जाएगा मेंस के पहले पहले मेंस का एक्जाम आपका अक्टूबर के एंड में है उसके पहले शेडूल में सारे टॉपिक हमने डाल दिया पहली बात दोचों आपको पूछी है एम ग्रेटर देन ए देखो अगर मैं अपने सवाल में केवल और केवल एम और ए को देखू ना बिटा तो एम से लेकर ए तक सिरीज मिल रही है स्टेंडर्ड और स्टेंडर्ड में ये भी कन्फरम है कि एम का मान या तो ए से बड़ा होगा या बराबर होगा और दूसरी बात करने हैं जी एम ए से चोटा है नहीं सरसी नहीं इम होगा तो एमा से बड़ा होगा या बराबर होगा दोनों बाते आनी चाहिए यह बात आपको पता है only first वाला point follow बनेगा अगर एम greater than a होता तो सही होता नहीं बैटा नहीं होता अगर आप इसमें m greater than a कहते न तो हम इसे बोलते partially यह हो भी सकता है और नहीं भी और मालो एक में आपको m equal to a देता यह भी पार्शली होता हो भी सकता है और नहीं भी तो यह तीन और चार अगर पेपर में इत्ता ही आता ना तो हम इस पर आइदर और लगाते हैं कि इन में से कोई एक बात फॉलो है कौन सी है वो तो मुझे नहीं पता लेकिन जानकारी आपको इस परकार की मिल जाती है आँखें खोल कर सवाल को पढ़ लेना फॉर्मूला कोई बैतर नहीं है झाल कर सकते हैं कि अक्षरों का कौन सा समोई यह दिखाता है जो पुरुष भी है और कलाकार भी बैटा पुरुष का मतलब मैं का मतलब यह रेक्टेंगल है और कलाकार का मतलब है ट्रैंगल यह कलाकार है यह ट्रैंगल यह आप इने कह सकते हैं आर्टेस्ट अब मेरे को एक ऐसा नंबर चाहिए जो रेक्टेंगल और ट्रैंगल में कॉमन आए तो ए और बी क्या इन दोनों में कॉमन आ रहे हैं के यह ए और बी यह आपके मन में किसी के डाउट यह भी आएगा शर्जी ए तो सरकिल में भी आ रहा है ए तो योजना कार भी है उससे फ कोई मामला नहीं है दोस्तों कि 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 अगर इनको डिक्ष्णेरी के ऊडर में अरेंज कर दिया जाए तो चौत यह स्ताथ पर क्या एक आरE का है तो चौत हे स्थान पर रे 안 Vanguard and रेमाएगा सिंपल सी बात है स्टार्टिंग वाले अक्षर को डंक से आपको देखना आना चाहिए श्वेता शीतल अंजान तीन बच्चे सारे सवाल आयूश गायतरी श्यया इतुसको निशा दिपक और गरीमा 14 सवाल आगे आगे चलते जाओ बातों का बहुत मज़ा आने वाला है फ्री स्पेशल क्लास का बेटा अनेकैडमी प्लैटफॉर्म पर एक स्पेशल वीग चल रहा है 25 से 31 तक आपको स्पेशल क्लास डेली मिल रही है कल 28 तारीक को जो स्पेशल क्लास होगी उसका लिंक मैंने उपर पिन कर दिया है रिजनिंग का ही एक बहतरीन सा पेपर सेट होगा बिटा इस लिंक को आप अपने दोस्तों के साथ शेर कर सकते हैं जो भी स्पेशल की तयारी कर रहे हैं मेंस का एकजाम देने वाले हैं आप उनको एनकेडमी एब के बारे में रिकमेंट कर सकते हैं और अगर फ्री क्लास जोइन करने के लिए किसी कोड की डिमांड करे रैफरल कोड आपसे पूछेंगे फ्री क्लास को अनलोक करने के लिए तो आप समित गोईल सर कोड भी उनको उप्ता सकते हैं फ्री में वह आप इन सारी क्लास को पड़ पाएंगे आज 27 तारीक है सुबह 11 बजे आपका ये टेस्ट होगा मेंस का एक बहतरीन साथ पेपर सेट आपके लिए होने वाला है दो लाख रुपए के प्राइजिस बेटा आज आपको डिस्ट्रिबूट किया जाएंगे जिनमें मैथ स्रेमो सर इसलिंग सुमित गोईल सर इंगलिश लानी में जीके करती में और कंप्यूटर परत्युक्ता मंत्रा टीम द्वारा आपको पेपर बना के दिया जा रहा है रिवार्ड मिलेगा पांच पांच सो के प्राइज मिलेंगे यह सारी चीज़ें बेटा आपको पेपर में लगातार दी जा रही है ऐसा लिंक आपको एप पर मिल जाएगा आरे एप पर चेक रोगना बेटा मिल जाएगा सारी बात आल इंडिया रेंकर बैट 24 तारिक से स्टार्ट होए बैटा और 28 तारिक से यानि कि कल से हमारा मैट का भी नेया बैच शुरू हो रहा है परसेंटेस टॉपिक से होगे जोभी बच्शा पर्सेंटेल्स टॉपिक से मैंग को पढ़ना चाहता है लेवल बिलकुल बेशिक से यह होता है यह बताने की नीड नहीं है जो भी बच्चे हमारी क्लास पढ़ते हैं उनको पता है कि जो टॉपिक तुम्हें करवाई जाते हैं वो सारे लेवल जीरो सी होते हैं बेटा मैंने मैट के बैच का लिंक उपर पिन कर दिया है आप सभी बच्चे जो चाहते हैं बिल्कुल जीरो से मैट पढ़ना उस बैच में दोल कर सकते हैं वीर बैच दिल्ली पुलिस कॉंस्टरबेट आपके लिए 24 तारिक से अनेकैडमी प्लैटफर्म पर स्टार्ट हो रहा है SSE के एक्जाम्स के नोट्स आपको सिस्टम पे अविल करवा दिये जाते हैं टॉप एजुकेटर द्वारा तैयार किए कि नोट्स का एक्सेस मिल जाता है सेल्फ स्टडी टैब में आप जब चाहें तब इन नोट्स को एक्सेस कर सकते हैं सुमित गोल सर कोड का यूज करें और अनकेडमी प्लैटफर्म पर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों कि अपोजिट वाले आमने सामने आते हैं सर तीन के सामने आएगा चार अल्टरनेट वाले एक के सामने बनेगा दो और पांच के सामने बनेगा छे इस ओपन डाइस को देखकर ये जान लो किसके सामने क्या आएगा सर अगर एक और दो आमने सामने थे तो ये आस पास कभी हो नहीं सकते 3 और 4 अगर आमने सामने थे आस पास कभी हो नहीं सकते 1, 3, 5, 2, 4, 6 हाँ बेटा A और B के बनने की सम्भावना है A और B का डाइस बन जाएगा और कोई बन नहीं सकता और कोई हो नहीं सकता That's all एक और सवाल कीजिये न पिछली बार इसमें 45 सेकंड का टाइम दिया था आपने का जी टाइम कम पड़ गया टाइम थोड़ा एक्स्टेंड कर दिया गया है थोड़े आराम से ट्राई करना है थोड़ा से आइडिया पढ़ ना पी एम जड़ खतम हो रहा है करे साप पी एम जड़ यहां मिल रहा है पीएम जड़ तो यहां मिल रहा है कई बार प्रैक्टिस करने के बाद में पूरा सवाल तुम्हें लिखने की नीड नहीं पड़ती है जीपी सीटी जीपी सीटी जीपी सीटी जीपी सीटी बन रहा है डी एडव्यूपी डी एडव्यूपी डी एडव्यूपी एम्जेट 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 सब्सक्राइब टोटल अक्षर में पूरी कहानी बननी चाहिए सर्जी स्टार्ट होगा पी ए खतम डीडवल्यू डीडवल्यू से एक ही ऑप्षन खतम हो रहा है और तो कोई हो नहीं रहा है काउंट करके फैक्टर में डिवाइड करना तरीका होता है लेकिन अच्छा अभ्यास करने के बाद आप चीजों को चुड़ा जल्दी कवर कर पाते हैं जल्दी उनके बारे में सेख पाते हैं हाँ आ यह इस टुट अधिन देख़ें कि फर्स्ट ऑप्शन कहां लिखा हुआ है कि आपको next figure नहीं पूछी हैं आपको यह पूछा है कि इनमें से एक figure गलत है इससे में स्वेंगे समय बाहर के सारे अर्ग्यूमेंट का सवाल है वेटा यह टॉपिक भी आपके मंडे से स्टार्ट होने वाले हैं अजंप्शन्स आर्ग्यूमेंट्स कॉज और इफेक्ट इन्फरेंट्स क्या विभिन धर्मों के बारे अध्यन को स्कूली पाठयकर्म का इसा बनाना चाहिए आपको अपनी ओपीनियन नहीं पर ऑलों में इन लोचित को पढ़ना यह यह लोचित को पढ़ना है क्या वभिन धर्मों के बारे में अध्यन को फेर्ट Пр sırब इस पहला येस हां इट मेंट चिल्डरन ओपन माइंडेड एंड असेप्टिंग टुवाइट्स दा अधर पीपल स्फेथ हां यह बच्छों को खुले विचारों वाला और दूसरे लोगों की आस्था को सविकार करने वाला बनाएगा हां बटा यह बात स्ट्रोंग है न अगर ब वो सारे धर्मों के विचार सीख पाएगा और औरों की आस्था को सविकार भी कर पाएगा यह बात सही है नहीं यह च्छात्रों को संसारिक जीवन त्यागने के लिए प्रेजित कर सकता है यह बात नहीं बटा अगर मैं बच्छों को धर्मों के बारे में कोई जानकारी यह लॉजिक इसका फेटफुल लॉजिक नहीं है यह इसका वीक लॉजिक होगा अनकेडमी प्लस पर बेटा मंडे नहीं त्यूजडे वाली कलास से आपके लिए स्टेटमेंट अजंप्शन आर्गूमेंट कॉज एन इफेक्ट इनकी कहानी शुरू होगी दस बजे की कलास मे कंसेप्ट सिखाए जाएंगे बारा बजे उनकी प्रैक्टिस की जाएगी जो बच्चे मेंस का पेपर देने वाले हैं वे इन क्लासेज को जरूर जोइन करें कितना बढ़िया हो रहा है काम दा गवर्मेंट है रिसेंटली अनॉंस्ट मैंनी कंसेशन्स एंड ओफर्ड अट्रेक्टिव स्कीम फॉर फॉर्णर स्टुडेंट्स सरकार ने फॉर्ण फॉर्णर टुरिस्ट सरकार ने हाल ही में कई लियायतों की गोशना की है और विदेशी प्रेटकों के लिए सरकार फॉर्णर के लिए स्पेशल डिस्काउंट या स्पेशल ओफर लेकर आरिया है इसका मतलब क्या है वेटा है इसका कंक्लूजन क्या है एक सरकार विदेशी प्रेटकों को आकर्शित करने में गंबीर नज़र आ इसलिए तो उनके लिए offer, concessions, discount कुछ offer किए Now more number of foreign tourists are likely to visit the country अब देश में अधिक संक्या में विदेशी प्रिटक्ट आने की संभावना है जी हाँ, दोनों conclusion आपके follow करते हैं दोनों बातें आपकी अनुसरन करती है श्वेता, शीतल, अंजान, बच्चे अभी भी लीडर बोर्ड पे बने हुएं, टॉप के साथ आयुष, गायतरी, श्रेया, निशा, आर्यन, सक्षी और खुशी स्वरी, आयुशी, 18 सवाल तक बच्चे कर पा रहे हैं देवेंदर भाई, इस बारे में मैं कुछ जानता नहीं हूँ, रानी में में बता पाएंगे एक चाबी को गई है, आपको मिली क्या? एक हमारे पास से चाबी हो गई है, आपको मिल गई क्या? अब कोई कोई बच्चा तो ये भी सोच रहा होगा, जिसमें टाइम बहुत लग गया, सारे ओप्शन चेक करें, पिटा, अगर आप सही में पेपर की तयारी कर रहे हो, घर पे महनत करके गए हो, तो तुम जाकर सीधा पहला ओप्शन डी ही चेक करोगे, तुम जाकर पहला ओप्शन डी ही चेक करोगे, और इतना आसान सवाल तो बेटा कोई भी बच्चा, सर डी के बारे में कैसे पता लगा, अरे तीसरी जगह पर भाग जा सकता है, च्यालिस में बारा का नहीं, बारा में बारा में बत्तिस का नहीं, बत्तिस में आठ का बाज है, तो थर्ड प्लेस पे डिवीजन आना चाहिए, जो केवल डी में मिल रहा है, सर जी ऐसे तो दो जगह आ जाए, तो भाईया फिर आप चेक करे ले ना, फिर मैं क्या बताऊंगा, बात को समझो, चार सो साथ और बाण में पान सो बावन, चार और माइनस हो गया बिटा, एक सो उन्निस, पान सो चपन में से एक सो उन्निस गटा कर देखो, चार सो सेंटिस बनना चाहिए, डिवीजन इस दा की, सवाल तुम्हारे डिवीजन से आसान बनेंगे, इस तरह स्पेशल क्लास पढ़ने का थोड़ा मज़ा ज्यादा आता है ना बेटा, डिस्टल बोर्ड की बज़ाए, यहां थोड़ी अच्छे से बनती है, कई बार तो किसी एक आकर्ती को देखकर ही काम हो जाता है, देखो यह आकर्ती पे गौर करो, यह clockwise एक स्थान आगे मूव कर गई और लाइन हो गई बेटा, होरिजोन्टल, एक स्थान मूव कर गई, लाइन आगई वर्टिकल, एक स्थान मूव कर दो और लाइन कर दो होरिजोन्टल, यह वाली आकर्ती बननी चाहिए सर जी, ऐसा इसमें नहीं है इसमें नहीं है यह यह बनना चाहिए आप किसी और आकरती को भी देख सकते हो जैसे यह लाइन है यह एक rectangle है ये 90 डिग्री गुमा दीजिए ऐसा बनेगा और 90 गुमा दीजिए अब की बार फिर से 90 गुमाओगे तो ये इसी प्रकार का बनना चाहिए ऐसे भी option आउट कर सकते हैं ट्राइंगल अपनी जगह से 90 डिग्री क्लॉक वाइज रोटेट कर रहा है तो अब की बार ये ट्राइंगल जब 90 डिग्री रोटेट करेगा तो सब्सक्राइब आपके सामने उत्तर यही बन रहा है किसी भी प्रकार में चेक आउट कर सकते हैं समय की चिंता मत करना यह कौन है रे नालाइक ऐसे मुझे नाम तो पढ़ने दो इनका शत्रुगहन वे नौम अंकित दिव्य जोती कमल रौनित नालाइक लोग है नालाइक सवाल देखा ए दबा दिया अबे ऐसे ए कोई उत्तर बन जाएगा पांच दोस्ते हैं एक दो तीन चार पांच एक सिधी पंक्ती में तो बैठे हैं पर सबका मुख एक ही दिशा में नहीं है यानि कुछ का नौर्थ में कुछ का साउथ में पता नहीं है पता नहीं है अनुष्का एकदम बाई और है यह अनुष्का है और इसका फेस कायन नौर्थ हुए और अब हाति दारिनी धार्शिनी रस्थ ऑच्छरी नोश्का के दायन चौतह स्थान पर एक दो तीन चार ben और उसका मुख अनुश्का के विप्रीत हमेद इसका मुख साउथ में आएगा कि बावना बीच में बैठी आ है और इसका मुख अनुष्का के विप्रीत है इसका फेस भी साउथ में चारली अनुष्का का पडोसी है और इसका मुख उत्तर दिशा में है यहाँ पर आएगा दोस्तों एडविन पर एडविन भहिया तुम्हारा फेस किदर है यह तो बताओ यह तो बताए नहीं तो मैं नहीं कह सकता कितने लोगों का फेस साउथ की तरफ है या तो दो का होगा बेटा या तीन का होगा अगर इसके ऑप्शन में डी ऑप्शन होता ना आइधर टू और थ्री तो भी आप उत्तर बेटा मान लेते क्या अरे बोलो बोलो मान लेते क्या हाँ बहुत बढ़िया बोलो माद्वज्च आंगर नाइए नाम नाम थाटॉज्टे लुडफ़ और इन आट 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 इन ट मॉरूट पेंगिर्ट रॉपरिश्टॉज्च नियुडें की तो फुटनुंट्टर इंड इंडिनन मारक इंडियन मारक इंड श्रॉब इंड पीयस अर। फुट्ट् रुक जा रहे सनी भाई रुक जा थोड़ा सवाल में चेंज करने की बात सोच रहा था ने कोई बात ने भारतिये बाजार में रिप जिन्स का नया ट्रेंड आया है अब जो नया ट्रेंड आया है इसी लिए तो वो आपको यह बात पता है दोस्तों रिटेलर है इंक्रीजब्द दस्टाउक और रिप जिंस इंडियर शॉप जियान तिको यह एक अने कफन का मतलब यह एक परकार का कौज है कफन का एक प्रकार का क्या है बचो कॉज है अब यह कॉज का मतलब है कोई भी जो बात आपको दी गई अब इस चीज का प्रिणाम क्या होगा इस चीज का इफेक्ट क्या हो रिप जिन्स आर न्यू इन ट्रेंड ऑफ इंडियन मार्किट ट्रेंड का मतलब है लोग ज्यादा पसंद कर र दुखानों पर डिमांड ज्यादा आई होगी तो इतो बैटा यह बाद बनी होगी प्रोडूसर अर्ण ए हाइर प्रॉफिट फ्रॉम रिप जिंसर रिप जिंसर निर्माता ज्यादा मुनाफ़ा कमाते हैं तो यह बाग पूरी तरह सही नहीं है इसका इफेक्ट ये पूरी त कैन आनके हाई प्रफिट ऐइं रिप डिप जिन से निर्माता जादा मुनाफाक कमाते नहीं कमा सकते हैं ऐसा आना झा री जिन्से जादा मुनाफाक कमा सकते की आफश्ता थी मैं इसी दिए्ः सवाल कौकर चつह कर रहा था कि जएदा मुनाफ़क्ट कमाते हैं ये नहीं पता इससे जाधा पते हैं जो दिये बेटा उससे फिस्ट है जो दिया उससे फिस्ट है क्योंकि जिंसे कमाई ज्यादा होती होती है औरों से होती है इस बारे में रिलेशन नहीं है हर जिन से ज़्यादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं यह इसका प्रभाव हो सकता है तो कैन वर्ड की इसमें और नीड़ थी नहीं तो बैटा के वल फरस्ट सही है नहीं तो नहीं श्वेटा हाँ तो पर बीस सही माना है बैटा इसका लेकिन उसमें ज़्यादा मुनाफ़ा उससे कमाते हैं यह करेक्ट नहीं यह बात यार्ट कमा सकते हैं कि एवरेज का टॉपिक कल आपने कम्प्लीट कर लिया था जो टॉपिक आपके मैट्स में पूरे हो जाते हैं उनके प्रैक्टिस का काम बेटा करते रहा करो उन पर अभ्यास करते रहा करो और तक सिरीज बन रहा hiya non standard है रिलेशन मुम्किन यह नहीं है एप से क्यों तक भी शेंडर मुम्किन नहीं है ना तो एक बनेगा ना ही दो जब कोई सिरीज नौन स्ट्रिड बनती है उत्तर ग्यात नहीं हो सकता केवल शीतल बने है टॉप पे पार झाल फाउंडेशन कोर्स पढ़े ओ तो यह तुम्हें बहुत आसान लगने वाला है इसको पूरे मिल गए ना बेटा और जो तरीके मैंने आपको फाउंडेशन कोर्स में पढ़ाये थे उनसे मिले ना इसको पूरे मिल गए ना तुम्हें लोग कितने बुद्धी मान होगे वहाथ केवल पेपर में जो मैंने इतना ड्रो किया है इतनी सी आकरती आती ना बच्चे इसमें बोलते अठारा आठ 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 सोला और दो अठारा ये लाइन बनाओगे ने को बाहर में तीन तो बन रहे हैं मैंने आपको बताया था कि यह आकरती आपको जरूर समझने हैं अक्सर बच्चे इसी को भूल जाते हैं सारा तीन इकिस तीन चौबिस चार अठाइस पेपर में सवाल इतना सा आएगा 28 कहिएगा जैसे तुमने यहां पर यह लाइन लगाई दोस्तों इसने देखो एक दो तीन चार और दो यह बड़े छै ट्रैंगल अंदर में और बना दिये तो 28 के बाद में छै और बन गए 34 होगे ऐसा डेटा सफिशेंसी डेटा सफिशेंसी क्वाई झाल झाल 33.56% उप्तरलोग कर रहे हैं देखो बात सुनो मेरी बात यह सवाल तुम्हें मैं एक बार अगले पेज़े बता रहा हूं जगह कम है इसलिए चार व्यक्ति A, B, C, D दक्षिन की और मुख करके एक पंक्ती में बैठे हैं सबका फेस बच्चों साउथ में और इतनी बात पता है जी इधर इनका राइट होगा इधर लेफ्ट होगा इस हवाल में दिया गया दाएने छोर पर कौन बैठा है इसकी बात करते हैं पहला पहला पॉइंट पढ़ रहा हूं बच्चों B और D के बीच में दो लोग बैठे हैं यह ऐसे B के बीच में दो लोग बैठे हैं एए बी के ठीक बाई और बैठ है देखो अगर मैं बीडी मानूंगा एबी के बाई और बनेगा तो यह पॉसिबिलिटी संभाव है ना तुम गलती से बी को इधर मान लेते उसका बायां तो बने नहीं पाता पिटा फर्स्ट पॉइंट से तो आपके सवाल का उत्तर आ रहा ह फर्स्ट पॉइंट से तो आपके बात का उत्तर बन रहा है चाहे तुम बात करो बीच में कौन है लेफ्ट में कौन है राइट में कौन है जानकारी एकदम क्या बन रही है कन्फर्म बन रही है इसमें भी चार लोगी मानने इसमें भी आपके सामने चार लोगी मानने बी और सी के बीच में एक व्यक्ति बैठा है पता नहीं सब बी का हैं सी का है अब कहीं भी कह सकते हो बी एसी यहां भी संभव है बी एसी यहां भी संभव है तो राइट वाले कॉर्णर की जगह इसमें कंफर्म नहीं आए कि सथर्जी फ़स्ट वाले पॉइंट से तो मेरे सवाल का उत्तर आ सकता है सैकंड्ड वाले से उत्तर नहीं आएगा हम कहेंगे बात आपको सवाल में यह दी गई कि कतन एक में दिया गया डेटा प्रशन का उत्तर देने के लिए परियाप्त है लेकिन दो में दिया गया डेटा सवाल का उत्तर ग्याद करने के लिए प्रियाप नहीं कि अब इसा कुछ प्री के कट आफ के बारे में सब तुक्के होते हैं अब मैं कह दूं कि 145 कट आफ जाएगी तो मान लोगे ना कि तुमने तो एक कमेंट कोपी कर लिया और भाई साहब जब तक उसका रिप्लाई नहीं आजा था तो चाहिए 3822 बार टाइप करना पड़ जाए तो कर देते हों कि वह कर रहा है कि सारी बातों को छोड़ो पहले मेरी बात का रिप्लाई करो कौन कॉपी पेस्ट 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 कॉपी पेस् का और कुछ करने की बात हैं तो ट्वंटीन नाइन नंबर सवाल दुरघटना से देर भले बड़े आराम से करना बेटा सिरीज में अगला कम गायब है गायब कैसे है वो तुम देखकर बताओ ना कि अ कि अ करतियां एंटी क्लोकवाइज एक एक स्थान आगे खिशक रही हैं है आप एक बात देखोस परस्ट में और सेकंड में देखूना जो मैंने यह तीन आकरतियां सामनें मार्क की ऐं इंतीनों को तो गायब कर दिया और बागी के तिनों सेम लास्ट वाला एक छोड़कर एक छोड़कर यहां से मैं आगे देखू ना बेटा तो इसको इसको और इसको चेंज कर दिया बाकी की तीनों सेम है फिर मैं यहां से यहां देखता हूं बेटा तो लास्ट वाले को इसको और यू को चेंज कर दिया बाकी का सेम है एक बार लास् अब की बार तुम देखना P, N और ये वाली आकरती चेंज करेंगे, सर अब की बार मुझे आकरती चेंज करनी है, तो कौन कौन सी बदलेंगे, एक तो इसको चेंज करेंगे, एक इसको चेंज करेंगे, एक इसको चेंज करेंगे, तो आप देखना जी, फर्स्ट वाली आफ्तर वाई ट्रेंगल यह इसमें भी कि क्या को अकरती नहीं आनी चाहिए नई आकरती यहवाली आकरती जो मैंने मार्ट करि heart करिये हैं यह तो सवाल का पाट होगी नहीं गयब कर दिजिये अबने का जी स्क्राइब कर दीजिये एक एक करती को अगर आप इसमें eliminate करेंगे इसे ये वाली आकरती नहीं बन सकती equal to be repeat हो रहे है equal to be नहीं आएगा हर बार आकरती कुछ नहीं बन रही है हर बार आकरती कुछ नहीं बन रही है बेटा SB पहले आ चुका है ये भी नहीं आएगा तो नई नहीं आकरतियों के आधार पर केवल भी बनना चाहिए ऐसा आखरी सवाल हर बार आकरती नहीं आनी चाहिए थी बस इतना देख लेजिए कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुम्हें सवाल में मल्टिप्लाई का अनुमान हो गया हो 61 गुणा 23 होते हैं 1403 दो एड करना 1405 बनेंगे क्योंकि समय सीमा पूरी हो गए है 43 गुणा 11 होते हैं 417 दो एड करेंगे 475 चैसट गुणा 11 करेंगे 660 दो एड करेंगे 662 और प्यारे बच्चों ये आज का पेपर हुआ कंप्लीट कल फिर से रिजनिंग का पेपर ही आएगा और ये आपकी क्लास का आज का टॉप बच्चों का रिजल्ट बेटा बहुत ही बहतरी चलिए कल मिलते हैं रिजनिंग का एक्जाम करेंगे बढ़ी धन्यवाद